इस क्वेश्चन में कह रहा है इन द गिवन फिगर, इस फिगर में P is a point on the side BC, P एक पॉइंट है BC साइड पर ऑफ ट्राइंगल ABC, ट्राइंगल ABC में। अब हमें क्या प्रूफ करना है? हमें प्रूफ करना है AB plus BC, AB plus BC plus AC किसके ग्रेटर हैं? ट्वाइस ऑफ AP से, इसके ट्वाइस से ग्रेटर हैं। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे दो ट्राइंगल्स बन रहे हैं, कौन सा? APB ट्राइंगल या ABP ट्राइंगल और ACP ट्राइंगल कहें या APC ट्राइंगल कहें, बात एक ही है, राइट। तो दो ट्राइंगल्स बन रहे हैं। अब दोनों ट्राइंगल में जो यहाँ पे ग्रेटर देन के बाद है AP, वो कॉमन है दोनों में, तो हम यही दो ट्राइंगल ले लेंगे और AP को कम बताएंगे बाकी दो साइड से। कैसे करेंगे देखिए, अब हमने सबसे पहले ये वाला ट्राइंगल ले लिया, तो इन ट्राइंगल ABP, ABP में AB जो साइड है प्लस BP जो साइड है वो बड़ी है, किससे बड़ी है? AP से बड़ी है। फिर से बता रही हूँ, ये जो AB है और BP है वो बड़ी है AP से, राइट। ये हमने इस ट्राइंगल में बताया है। ये आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। ये क्यों बड़ी है? क्योंकि हमने सीखा था sum of any two sides of a triangle, triangle is greater than the third side, is greater than the third side, right. अब इसी तरीके से हम ये वाला ट्राइंगल ले लेंगे, तो इन ट्राइंगल ACP, अब इसमें देखें तो अगर आप देखेंगे AC प्लस PC, तो वही लिख रही हूँ, AC प्लस PC ग्रेटर है किससे? AP से। ये आ जाएगी हमारी सेकेंड इक्वेशन। एक चीज़ नोटिस करिएगा, यहाँ ग्रेटर देन के बाद वाले पोर्शन में AP है, तो हमने भी वही रखा है, राइट। इसी तरीके से करना है। रीज़न क्या आएगा? सेम आएगा, because the sum of any two sides of a triangle is greater, दो साइड का सम ग्रेटर होता है than the third side, third side से ट्राइंगल की, राइट। अब ये दो इक्वेशन आ गई हैं, तो हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे। तो adding Equation 1 and 2। तो हमेशा ध्यान रखिएगा ग्रेटर देन के इधर जो लेफ्ट साइड पे है वो दोनों एक साथ ऐड होंगी और ग्रेटर देन के राइट हैंड साइड पे जो है वैल्यूज़ वो एक साथ ऐड होंगी। तो A B plus B P plus A C plus P C greater है ए पी प्लस ए पी से, राइट। अब A B as it is, यहाँ पे देखिए ए बी था, बी सी था, ए सी था, A C as it is क्योंकि बी सी नहीं दे रखा है, बाकी दो वैल्यूज देखिए ए बी और ए सी आ गई। अब ये जो दो वैल्यूज हैं वो एज इट इज लिख देंगे ब्रैकेट में, तो B P plus P C greater है, ये देखिए ए पी और ए पी कितना हो गया, ट्वाइस ऑफ ए पी हो गया, वही लिखा है। अब देखिए A B plus A C plus, अब अगर आप देखेंगे B P plus P C, B P plus P C ये कितनी हो गई, बी सी हो गई, तो इसको हम क्या लिख देंगे, बी सी लिख देंगे, is greater than twice of A P. आप इसको भी लिख के छोड़ सकते हैं या आप चाहें तो इसी सीक्वेंस में भी लिख सकते हैं, तो वही लिख रही हूँ, A B plus B C plus A C greater है ट्वाइस ऑफ ए पी से। Answer. Let's do next question now. अब इस क्वेश्चन में कह रहा है A B C D is a quadrilateral. इस क्वाड्रिलेटरल में आगे देखिए प्रूफ दैट, हमें क्या प्रूफ करना है, A B plus B C, A B plus B C plus C D plus D A, ये ग्रेटर है किससे, ए सी प्लस बी डी से। तो कैसे प्रूफ करेंगे वो देख लेते हैं। अब देखिए ये दोनों डायगनल्स दे रखी हैं, तो डायगनल के दोनों साइड वाला लेंगे क्योंकि तभी प्रूफ हो पाएगा। तो सबसे पहले हम ए सी डायगनल ले लेते हैं और उसके इस साइड वाला ट्राइंगल ले लेंगे एक बार, और एक बार ये वाला ट्राइंगल ले लेंगे। कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले इन ट्राइंगल ए बी सी की बात कर रहे हैं, तो देखिए ए बी सी ट्राइंगल में अगर आप देखेंगे हम ये लिख सकते हैं A B plus B C greater है किससे, ए सी से। वही लिख रही हूँ, A B plus B C is greater than A C. Why? Because sum of two sides is greater than third side, third side, right. ये आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन। अब इसी तरीके से हम कौन सा ट्राइंगल देखेंगे, ए सी डी ट्राइंगल देखेंगे। तो in triangle A C D, A C D में हम क्या कह सकते हैं, देखिए हम ये कह सकते हैं C D plus D A, C D plus D A is greater than A C. देखिए हमें राइट हैंड साइड पे ए सी चाहिए था तो ए सी ही लिखा है। सेम रीज़न, आप यही रीज़न एज इट इज़ लिखेंगे यहाँ पे, sum of two sides is greater than the third side. ये आ गई हमारी सेकेंड इक्वेशन। अब हम कौन सा ट्राइंगल लेंगे, अब हमने ये वाली डायगोनल से रिलेटेड ले लिया, अब हमें दूसरी डायगोनल कौन सी दे रखी है, यहाँ पे बी डी दे रखी है, तो अब इस डायगोनल की बात कर रहे हैं, तो हम इस डायगोनल की बात कर रहे हैं। तो इस डायगोनल के कौन-कौन से ट्राइंगल्स बने, A B D triangle and B D C triangle बने। तो in triangle A B D, A B D triangle में हम ये कह सकते हैं ए डी प्लस ए बी या D A plus A B, D A plus A B greater है किससे, बी डी से, राइट। सेम रीजन कि sum of two sides of a triangle is greater than the is greater than the third side, than the third side. ये आ गई हमारी थर्ड इक्वेशन। अब इसी तरीके से नेक्स्ट ट्राइंगल ले लेते हैं, कौन सा, in triangle B C D. तो अब क्या कहेंगे बी सी डी ट्राइंगल में, देखिए B C plus C D कह सकते हैं, तो B C plus C D greater है किससे, बी डी से। रीज़न क्या होगा, वही same reason, sum of two sides is greater than the third side, is greater than the third side. ये आ गई हमारी फोर्थ इक्वेशन। अब चारों इक्वेशंस आ गई हैं तो चारों इक्वेशंस के ग्रेटर देन की लेफ्ट साइड वाली वैल्यू सारी ऐड कर देंगे और राइट हैंड साइड वाली राइट हैंड साइड पे ऐड कर देंगे। Adding equation 1 2 3 and 4। तो लेफ्ट साइड वाली कौन सी है, तो देखिए A B plus B C, तो A B plus B C ये फर्स्ट इक्वेशन का था, प्लस सेकेंड इक्वेशन का है C D plus D A, C D plus D A. Third equation का है D A plus A B, confuse मत होइएगा, डी ए यहाँ पे भी था यहाँ पे भी था इसलिए दो बार लिखा है, plus B C plus C D. ये सारी इक्वेशंस ग्रेटर हैं। अब इधर दोनों साइड ए सी था फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में और इधर दोनों साइड बी डी था, तो A C plus A C plus B D plus B D, right. अब अगर आप देखेंगे, देखिए यहाँ पे ए बी भी दो बार है, बी सी भी दो बार है, सी डी भी दो बार है और डी ए भी दो बार है, तो इसको क्या लिख सकती हूँ, twice of A B plus twice of B C plus twice of C D plus twice of D A greater है किससे, इसी तरीके से ए सी भी दो बार है और बी डी भी दो बार है, तो twice of A C plus twice of B D. अब देखिए सब में टू टू है तो टू कॉमन निकाल सकते हैं, तो टू कॉमन निकल गया, तो अंदर क्या बच गया, सब में से टू कॉमन निकल गया, तो A B plus B C plus C D plus D A बच गया, ग्रेटर देन, अब यहाँ पे भी टू कॉमन है तो टू बाहर निकाल दिया, ए सी प्लस बी डी। अब देखिए जब दोनों साइड टू कॉमन है तो हम इसको यहीं की यहीं कैंसिल कर देंगे, तो कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया हमारा, A B plus B C plus C D plus D A is greater than A C plus B D बच गया। तो यही हमें प्रूफ करना था, देखिए तो hence proved answer. Let's do next question now.